रिकॉर्डिंग भी चालू कर देता हूँ मैं। अच्छा, आज की क्लास में किसी का कुछ मिस हो जाए तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, बीच में नेट चला जाए या आवाज़ नहीं आ रही हो, अपन इसका वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो यूट्यूब पे आप देख भी सकते हो, नहीं तो फिर बाद में मेरे से पूछ भी सकते हो एक्स्ट्रा टाइम लेके, ऐसी कोई बात नहीं है। कंस्ट्रक्शन चैप्टर बहुत सीधा सीधा चैप्टर है, दो तरह के कंस्ट्रक्शन है हमारे पास। एक तो है फर्स्ट पार्ट में dividing a line segment into two और more parts, line segment in two parts based on given ratio. एक तो ये पार्ट है हमारा कंस्ट्रक्शन में, दूसरा है drawing of tangents to a given circle. ठीक है, ये दो चीजें हैं जिस पे अपन को काम करना है। एक तीसरा पार्ट भी है मगर इस साल वो सिलेबस में इंक्लूड नहीं कराया गया कि drawing of of similar triangles.
Sir scale factor
हाँ, तो सिमिलर ट्रायंगल्स ड्रॉ करने वाला जो है ना, वो इस साल अपने बोर्ड्स एग्जाम में इंक्लूड नहीं कर रखा सिलेबस में, केवल ये दो पार्ट ही इंक्लूड कर रखे हैं, तो अपन इन्हीं दो पे फोकस करेंगे। ठीक है, अगर टाइम बचता है अपने पास एक्स्ट्रा तो अपन ये भी कर लेंगे ट्रायंगल्स वाला सीखने के लिए। अभी फोकस अपन को इन्हीं पे करना है, एक लाइन सेगमेंट को टू पार्ट्स में। हाँ जी बोलिए।
सर कल एक्स्ट्रा क्लास रखोगे क्या?
नहीं, कल हम लोगों की मीटिंग है तो नो एक्स्ट्रा क्लास। ओके, हाँ जी, बाकी अगर किसी को कोई टॉपिक के लिए एक्स्ट्रा क्लास चाहिए हो तो मेरे को बता देना, व्हाट्सएप पे इन्फॉर्म कर देना, अपन फिगर आउट कर लेंगे क्या करेंगे। चलो तो <clears throat> तो हमें ये दो काम करने हैं, तीसरे वाला काम हम देखते हैं, टाइम बचता है बाद में तो करेंगे, नहीं तो देखेंगे। बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से यही दो पार्ट इंपॉर्टेंट है अपने, तो इन्हीं दो पे काम करेंगे। टेंजेंट्स वाली जो चीज़ है वो सर्किल वाला चैप्टर पढ़ लेते हैं पूरा पूरा तो ज़्यादा अच्छी तरह से समझ में आती है। तो आज अपन सर्किल ये टेंजेंट वाला पार्ट तो नहीं कर पाएँगे, dividing a line segment into two parts based on given ratio ये वाला पार्ट कर पाएँगे। अगर ये फर्स्ट वाला आ जाता है तो सेकंड, ये सॉरी सिमिलर ट्रायंगल वाला बहुत आसानी से समझ में आ जाता है, तो कोई ऐसी कोई बड़ी बात नहीं होती। तो शुरू करते हैं, क्वेश्चन लिखो, divide a line segment हेलो दीपिका। दीपिका एक छोटा सा काम करो, अपना नाम जो है एक तो चैट बॉक्स में लिख दो सबसे पहले तो। और शिवांग, हेलो शिवांग। शिवांग बेटा आप भी एक छोटा सा काम करो, अपना नाम जो है सबसे पहले चैट बॉक्स में लिख दो तो आपकी अटेंडेंस काउंट हो जाएगी। दूसरा, अपन कंस्ट्रक्शन चैप्टर पढ़ रहे हैं तो इसके लिए आपको कंपास, स्केल, पेंसिल, रबड़ ये सब लगेगा, तो वो अरेंज करो फटाफट। है आपके पास कंपास, रबड़, स्केल वगैरह दीपिका और शिवांग? यस और नो?
यस सर है।
चलो ठीक है, तो शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 लिखो, divide a line segment of length seven centimetre into two parts of ratio four ratio five. ये तो अपना सवाल है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको चाहिएगा एक स्केल, और उस स्केल के अकॉर्डिंग आप 7 सेंटीमीटर की एक लाइन बनाओगे। ठीक है, ये लाइन थोड़ा पेज के सेंटर में बनाना। क्या है कि अपना जो मैक्सिमम डायग्राम है वो नीचे की तरफ बनेगा, तो मैं तो मेरे पेज को ऐसे ऊपर नीचे कर सकता हूँ, आप नहीं कर पाओगे। तो आपको क्या है कि थोड़ा सेंटर में बनानी है लाइन, ठीक है, सेंटर पे बनानी है ये लाइन, और कितने सेंटीमीटर की बनानी है, 7 सेंटीमीटर की लाइन बनानी है आपको सेंटर पे। ड्रॉ कर लो, ये मेरी लाइन आ गई 7 सेंटीमीटर की ऑलमोस्ट, ये रही, ये है मेरी लाइन 7 सेंटीमीटर वाली। किसी को दिक्कत यहाँ तक? ओके, अब क्या करना है आपको, वापस से स्केल उठाएँगे और स्केल को थोड़ा सा टर्न करेंगे। हो जाए भाई टर्न, एक रैंडम एंगल पे टर्न करेंगे। आ, होना ये एक्यूट एंगल ही चाहिए। हेलो विनायक, विनायक बेटा सबसे पहले अपना नाम अटेंडेंस मतलब चैट बॉक्स में लिख दो तो आपकी अटेंडेंस हो जाएगी। दूस ओके, दूसरा कंपास वगैरह लेके बैठो, है तुम्हारे पास कंपास अभी? कंपास, स्केल, पेन, पेंसिल
सर अभी तो नहीं है।
कितनी देर लगेगी लाने में?
सर एक सेकंड लगेगा।
हाँ ले आओ फटाफट से, वेट कर रहा हूँ मैं।
हाँ सर।
ओके चलो तो क्वेश्चन लिख लो। Divide a line segment of length 7 centimeter into two parts of ratio 4 ratio 5. लिख लिया बेटा विनायक?
हाँ सर।
अब एक 7 सेंटीमीटर की लाइन बना लेनी है। मैंने यहाँ पे रेड लाइन बना रखी है, आपको 7 सेंटीमीटर की लाइन अपने, चलो तो 7 सेंटीमीटर की लाइन बना लेने के बाद आपको उसके नीचे की तरफ एक लाइन ड्रॉ करना है, ठीक है।
सर बना
और ये लाइन ड्रॉ करना है एक एक्यूट एंगल पे, कुछ भी एंगल ले सकते हो रेंडमली, मतलब अपन को कंपास से नहीं लेना एंगल, और इसको मेजर भी नहीं करना, लंबी सी लाइन ड्रॉ करनी है, एक्चुअली मेजर कर लेना। इसको अपन 9 सेंटीमीटर के बराबर ड्रॉ करेंगे। और ये 9 सेंटीमीटर वाले फिगर पे मैं कैसे आया, आप ये ratio ऑब्जर्व करो। ratio अपने पास क्या है, 4 ratio 5 है। तो अपन यूजुअली क्या करते हैं, इन ratio को ऐड करके उसके मल्टीपल की लाइन उठाते हैं, ठीक है। जैसे मेरे पास 4 और 5 का ratio आ रहा है, तो मैं क्या करूँगा, 4 प्लस 5 9, तो मैं 9 सेंटीमीटर या 9 इंटू समथिंग सेंटीमीटर की लाइन बनाऊँगा हमेशा। आ रही क्या बात समझ में?
हाँ सर।
Yes sir.
ठीक है, तो आपको 9 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करनी है नीचे की तरफ। ये रही मेरी 9 सेंटीमीटर की लाइन। ध्यान रखो 9 सेंटीमीटर कैसे आया, 9 सेंटीमीटर आया अपना ratio से। आपको जो भी ratio दे रखा है उस ratio को ऐड करो, उसके मल्टीपल में कुछ भी बना सकते हो आप। मान लो तुम्हारे पास ratio दे रखा है 1 ratio 2, तो तुम्हारे पास सम करके आया 3, तो 3 के मल्टीपल में कुछ भी सब चलेगा। कोई दिक्कत किसी को?
No sir.
Okay, अब एक काम वापस करो, वापस से स्केल उठाओ, स्केल उठा के वापस उस पर एडजस्ट करो। And what you do is, आपको क्या करना है, आपको 1 सेंटीमीटर पे आर्क लगानी छोटी छोटी। मैं दिखाता हूँ, देखो कहाँ है ये रहा। पहले तो मैं स्केल थोड़ा सा एडजस्ट कर देता हूँ। हाँ, तो वन वन सेंटीमीटर पे आर्क लगानी है अपन को, ठीक है। जैसे कि एक आर्क मेरी लगी यहाँ पे इलेवन पे, फिर वन सेंटीमीटर में आगे ये, फिर वन सेंटीमीटर में आगे ये, फिर वन सेंटीमीटर में आगे ये, फिर वन सेंटीमीटर में ये, फिर one centimetre, one centimetre, one centimetre, one centimetre, ठीक है। वन वन सेंटीमीटर पे अपन स्केल से ही आर्क लगा लेते हैं। वैसे तो कायदे से अपन को कंपास से आर्क लगानी चाहिए, मगर अगर अपन ऑफलाइन होते तो मैं आपसे कंपास से लगवाता। ऑनलाइन पे मेरे को आप लोगों पे भरोसा नहीं है ज़्यादा, तो आप स्केल से ही लगाओ। लगा ली सबने आर्क?
सर लगा लिया।
चलो तो, तो अपने पास ऐसे स्केल से आर्क लगाने पे टोटल कितने पार्ट्स हो गए इसके? नाइन पार्ट्स हो गए लाइन के, ठीक है। आपको लिखना नहीं है, मगर अगर अपन पार्ट्स की नेमिंग करना चाहें तो अपन ऐसे लिख सकते हैं P one, P two, P three, P four, P five, P six, P seven, P eight और पी नाइन। आपको नहीं लिखना ये, मैं ही लिख रहा हूँ। अब देखो करना क्या है, ये मैं बस इंडिकेशन के लिए लिख रखा है, आप चाहो तो लिख सकते हो, ऐसे कोई ज़रूरी नहीं है, नहीं लिखोगे तो भी चलेगा। अब आपको क्या करना है, आपको ये जो एक तो अपने लाइन सेगमेंट का नाम लिख लो, सजेस्ट करो क्या नाम लेके लाइन सेगमेंट का, रेड वाली लाइन सेगमेंट का,
A B.
ठीक है, A B.
Sir A B.
तो क्या करना है अब हमको, हम हमको पी नाइन वाला जो पॉइंट है ना लास्ट वाला, वहाँ से बी ज्वाइन कराना है। पी नाइन वाला जो लास्ट पॉइंट है वहाँ से बी ज्वाइन कराना है, करा लो।
Sir
हाँ जी,
sir ये समझ नहीं आया सर, ये P one P to sir ये आर्क कितने मीटर का काटना है?
वन सेंटीमीटर का काटे हैं बेटा अपन,
ठीक है।
ठीक है। वन वन सेंटीमीटर का गैप लिया है, हर बार अपन वन सेंटीमीटर का गैप लेंगे, हर बार नहीं, जब अपन ratio को ऐड करके ये नंबर ऑफ पॉइंट्स निकाल रहे हैं ना, तो अपन वन सेंटीमीटर का गैप लेंगे।
सर पी नाइन से बी तक की मेरी लाइन तो स्ट्रेट नहीं आ रही।
हाँ तो नहीं, अलग अलग आएगी, ये डिपेंड करता है इस एंगल पे। आपका ये जो ब्लू वाली लाइन और रेड वाली लाइन के बीच में जो एंगल है ना, उस पर डिपेंड करता है। तो सबके लिए अलग अलग बनता है ये एंगल, ठीक है। एक्यूट एंगल होना चाहिए, इसका ध्यान रखेंगे। बाकी ये स्ट्रेट होना ज़रूरी नहीं है, ये तो आ गई लग, लगभग स्ट्रेट,
ओके।
ओके, नहीं आती यूजुअली स्ट्रेट। अब स्केल को तो रख दो साइड में, स्केल का अपना थोड़ी देर के लिए काम हो गया। अब काम आएगा अपना कंपास। मैं मेरा कंपास थोड़ा छोटा कर लेता हूँ, ये रहा।
हम्म, ओके। तो देखो करना क्या है, आ, मेरे कंपास में जिस साइड क्रॉस दिख रहा है ना, दिख रहा है सबको क्रॉस?
Yes.
हाँ, जिस साइड क्रॉस दिख रहा है वो तो मेरा पॉइंट है, शार्प है, ब्लेड वाला है। और जिस जो दूसरी साइड है वो मेरा कंपास जो है पेंसिल वाला है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपका पॉइंट तो पुट करना है पी नाइन पे, पॉइंट तो पुट करना है पी नाइन पे, और एक आर्क ड्रॉ करनी है। आर्क कहाँ से ड्रॉ करनी है, ऐसे। लेंथ ऑफ द कंपास आप कुछ भी ले सकते हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। दो तीन सेंटीमीटर जितनी लेनी है वो ले लो, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा उससे। लेंथ ऑफ द कंपास आप आपके हिसाब से ले लो कुछ भी, और आपको इसको आर्क बनानी है ऐसे। बनाया,
Yes sir.
बना लिया।
वेरी गुड। अब ध्यान दो, अपन को ratio क्या दिया था,
Four ratio five.
Very good, four ratio five. तो फोर ratio फाइव दिया था, तो इसका मतलब ये है कि अपन जो पॉइंट रखेंगे ना दूसरी बार कंपास का, वो रखेंगे पॉइंट फोर पे, फोर वाले पॉइंट पे। फाइव वाले पे रखते तो अपन को फाइव ratio फोर का आंसर मिलता, फोर वाले पे रख रहे हैं तो अपन को फोर ratio फाइव का आंसर मिल रहा है। और यहाँ से भी बिना कंपास का लेंथ चेंज किए वापस से एक आर्क ड्रॉ करोगे, थोड़ी बड़ी सी ड्रॉ कर लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और बड़ी कर लेता हूँ मैं, पूरी सेमी सर्किल वाली आर्क नहीं बनाते मगर थोड़ी सी बड़ी बना लेते हैं, ठीक है। हो सकता है ये आपकी आर्क लाइन को कट करके जा रही हो जैसे मेरी जा रही है, हो सकता है नहीं जा रही हो, ऐसे कोई जरूरी नहीं होता, ठीक है। इतना हो गया काम,
Yes sir.
Okay. अब बस थोड़ा सा बचा है। अब क्या करना है अपन को, एंगल नापना है। एंगल कैसे नापना है ध्यान दो। आपके पास एक तो आर्क का पॉइंट आया यहाँ पे ब्लू वाली लाइन पे,
सर फिर हम क्या हमें लेंथ कितनी ली?
बेटा सेम जो पहले थी, चेंज नहीं किया था। जो लेंथ मैंने पी नाइन से ली थी वही लेंथ मैंने पी फोर से ली है, ओके। देखो अब सुनो ध्यान से, हम कर क्या रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, बी पी नाइन इसके पैरेलल एक लाइन बनाना चाहते हैं अपन, लाइन सेगमेंट बनाना चाहते हैं। बी पी नाइन के पैरेलल एक लाइन सेगमेंट बनाना चाहते हैं जो पी फोर से पास करे। तो what we are doing by drawing this arc is, हम उस पैरेलल लाइन सेगमेंट को बनाने की तैयारी कर रहे हैं। पैरेलल लाइन सेगमेंट कैसे बनता है आप लोगों को पता है कि अगर दो लाइन पैरेलल्स हैं और एक ट्रांसवर्सल है तो आपका ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बराबर होगा। रीजन क्या होता है?
वापस पूछूँ? वापस पूछता हूँ, चलो। दो लाइन पैरेलल है आपके पास, ये ग्रीन वाली दो लाइंस पैरेलल है और ये येलो वाली ट्रांसवर्सल है। तो आपका ये वाला एंगल जो मैं वाइट से शेड कर रहा हूँ और ये वाला एंगल, ये दोनों बराबर होंगे, क्यों? कॉरस्पॉन्डिंग, अरे अल्टरनेटिव कॉरस्पॉन्डिंग बाबा राम, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल, ठीक है। तो हम यहाँ पे यही कर रहे हैं कि अगर अपने कॉरस्पॉन्डिंग एंगल बराबर होते हैं, इसका मतलब ये हो जाएगा कि अपनी लाइंस पैरेलल हो जाएँगी। तो हम जो कर रहे हैं, हम कॉरस्पॉन्डिंग एंगल बराबर कर रहे हैं। कंस्ट्रक्शन जो हमारा पूरा पूरा ये है कि बी पी नाइन के पैरेलल जो अपन को लाइन सेगमेंट बनाना है पी फोर से, वो पैरेलल हो, दोनों के दोनों पैरेलल हो, और पैरेलल होने के लिए अपन एंगल्स बराबर करेंगे। अब एंगल्स कैसे बराबर करेंगे? सेम लेंथ की आर्क पी नाइन से बनाई है, पी फोर से बनाई है, ये अपन ने कर लिया। अब आपको क्या करना है, ध्यान दो, जहाँ पे आपकी ये जो ब्लू वाली लाइन है जिसपे अपन ने P one, P two, P three लिखा हुआ है, जहाँ पे ये ब्लू वाली लाइन और व्हाइट वाली आर्क इंटरसेक्ट कर रही है वो पॉइंट, और जहाँ पे ये व्हाइट वाली लाइन और व्हाइट वाली आर्क इंटरसेक्ट कर रही है वो पॉइंट, उन दोनों पॉइंट के बीच का डिस्टेंस नापना है। वापस से सुनो, जहाँ पे ये ब्लू वाली लाइन और ये व्हाइट वाली आर्क, ठीक है, पहली वाली आर्क जो पी नाइन से बनाई थी, जो पी नाइन से आर्क बनाई थी वो जहाँ पे ब्लू वाली लाइन से और व्हाइट वाली लाइन से इंटरसेक्ट कर रही है, उन दोनों पॉइंट्स का डिस्टेंस नापना है। डिस्टेंस मगर अपन स्केल से नहीं नापेंगे, डिस्टेंस नापेंगे अपन with the help of compass. Compass से कैसे नापेंगे देखो, पॉइंट रखोगे आप पी, ये इंटरसेक्शन पॉइंट पे और कंपास घुमाओगे यहाँ तक, इस पे ढंग से नहीं आ रहा, एक मिनट रुको, कहाँ गया कंपास, ये रहा। हाँ देख, पॉइंट रखोगे आप पी नाइन, ये सॉरी, ये रेड वाले पॉइंट पे, जो ब्लू वाले, आ, क्या है, ब्लू वाली लाइन और वाइट वाली आर्क का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, और दूसरा पॉइंट रखोगे आप इस पे, दूसरे वाले पॉइंट पे। आ रहा है क्या समझ में थोड़ा बहुत?
हाँ सर।
देखो मैं जूम करके दिखाता हूँ। एक तो यहाँ यहाँ रखा जहाँ पे इंटरसेक्शन हो रहा है, और एक यहाँ रखा जहाँ पे वाइट और वाइट आर्क का इंटरसेक्शन हो रहा है, एक वहाँ पे रखा जहाँ ब्लू और वाइट आर्क का इंटरसेक्शन हो रहा है। ऐसा करके आपने डिस्टेंस नापा, नाप लिया।
अब इस डिस्टेंस को अपन दूसरी वाली आर्क पे इंप्लीमेंट करेंगे। इंप्लीमेंट कैसे करेंगे? कंपास को उठाओ, वहाँ ले जाओ। अरे यार फिर आओ, मैं एक बार वापस से कर लेता हूँ। हाँ ये है, और कंपास को उठाओ और यहाँ ले जाओ, और यहाँ ले जाके एक आर्क ड्रॉ कर दो। बनी,
Yes sir.
ठीक है। तो आपके पास, अरे यार सॉरी, हम्म, आपके पास ये जो आया ना पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, ये इसको P4 से ज्वाइन कराना है आपको। ये जो आया आपके पास अब पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, इसको ज्वाइन कराना है आपको P4 से। तो आपके पास ये जो मैंने रेड ग्रीन वाली नई लाइन बनाई है, this line is suppose to be parallel to this white line. क्यों पैरेलल है? क्योंकि हमने यहाँ पे कॉरस्पॉन्डिंग एंगल बराबर की है। और इस पॉइंट को अपन C नाम दे देंगे, कुछ भी नाम दे सकते हैं, C नाम दे देंगे। And we will say A C ratio C B is equals to five, sorry four ratio five. A C ratio C B is equals to four ratio five. किसी का रह रहा है क्या?
सर हो गया।
चलो तो बहुत बढ़िया। अब इसके लिए एक बार स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिख लेते हैं अपन, ताकि आपको याद रहे। लिखो।
Sir set square जैसा बना।
हाँ ये वैसे बनता है कुछ, ये इस तरह का काम अपन सेट स्क्वायर से भी कर सकते हैं, उससे बहुत आसान रहता है सेट स्क्वायर से करना, मगर क्या है कि अपने प्रोसीजर में है नहीं एनसीईआरटी में, तो अपन को वो फॉलो करना पड़ेगा। एनसीईआरटी में जो प्रोसीजर फॉलो कर रखा है वो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स या अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स यूज करके है। इसका एक और मेथड होता है अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बराबर करके, उसमें बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है कंपेरेटिवली, बहुत ज़्यादा तो नहीं, थोड़ा सा ज़्यादा काम करना पड़ता है, इसलिए मैं वो डिस्कस नहीं करता। किसी के स्कूल में वही कराया हो ना, किसी के स्कूल में अल्टरनेट इंटीरियर एंगल वाला, तो मेरे को बता देना, मैं वैसे भी बता दूँगा। लिखो स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन।
अच्छा, एक काम और करना प्लीज़, आप लोगों ने आज जो डायग्राम बनाया है उसका मेरे को पिक भेजना, मेरे को चेक करना है कि बनाया नहीं बनाया, और अपना नाम लिख के भेजना प्लीज़। मेरे पास सभी बच्चों के नंबर हैं नहीं, कुछ ही बच्चों के हैं, तो अपना नाम लिख के भेजना मेरे पास। स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन में सबसे पहले ड्रॉ। अच्छा, स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन जो अभी हम लिख रहे हैं वो अपने लिए लिख रहे हैं, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं लिख रहे। एग्जाम में अगर आप इसके स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिखते हो तो तीन या चार पॉइंट्स में सब कुछ खत्म करना है। अभी हम थोड़ा डिटेल लिखेंगे। First of all draw segment A B is equals to seven centimetre. अपन को जितने भी सेंटीमीटर की दे रखे हैं उस हिसाब से ड्रॉ करते हैं। तो line segment A B draw कर रहे हैं अपन सेवन सेंटीमीटर का। Second is draw another line segment A P nine such that it is at an acute angle with AP, AB. Third, uh, divide यहाँ पे सेकंड uh, पॉइंट में ब्रैकेट में मैंने येलो से लिखा है A P nine is equals to nine centimetre. यहाँ पे नाइन सेंटीमीटर कैसा आया, फोर और फाइव को ऐड करके आया। ये जो ब्रैकेट में लिखा है ये चीज़ अपन कभी भी एग्जाम में मेंशन नहीं करते, ठीक है। आपके पास हमेशा ऐसे ही लिखा है, एग्जाम बुक में भी ऐसे ही लिखा है कि आपको एक एक्यूट एंगल पे एक लाइन बनानी है। लाइन का लेंथ स्पेसिफाई नहीं कर रखा, मगर अपन लाइन का लेंथ हमेशा इस तरह से लेंगे कि ratio को ऐड करेंगे। एडिशन करने पे अगर छोटा सा वैल्यू आ रहा है, मतलब जैसे थ्री सेंटीमीटर ही आ गया, तो अपन मल्टीप्लाई कर लेंगे टू से, क्योंकि थ्री सेंटीमीटर में आर्क बनाना बहुत मुश्किल हो जाएगा, थ्री से मल्टीप्लाई कर लेंगे। और अगर अपना सफिशिएंटली लार्ज नंबर आता है तो अपन उसको सीधे सीधे ऐड करके उसको इम्प्लीमेंट कर लेंगे। आपको बताऊंगा मैं अगर छोटा ratio आ जाता है तो क्या करेंगे। अभी के लिए ये थर्ड पॉइंट में आएगा आपके पास divide A P nine into nine equal parts.
Once again nine equal parts में क्यों डिवाइड किया? क्योंकि अपने ratio बता रहा था फोर ratio फाइव था, तो फोर प्लस फाइव नाइन, तो इसलिए अपन ने नाइन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया। Next point, fourth, join, join B to P nine and draw an arc from point P9 joining, uh, A P9 and B P9. तो अब हमने क्या किया, उसके बाद, अ, सबसे पहले तो B और P9 को ज्वाइन करा लिया, एंड उसके बाद हमने एक आर्क ड्रॉ की। क्या, कैसे, P9 पे तो अपन ने रखा अपना कंपास और ज्वाइन कराया A P9 को B P9 से। Next is without changing the length of the compass, compass की लेंथ चेंज किए बिना draw similar arc from P4। P4 से भी सिमिलर आर्क ड्रॉ करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है लिखने में, ठीक है। नेक्स्ट है अपन कंपास की मदद से length of the arc, uh, calculate करेंगे। तो, आ, ऐसे लिखेंगे, with the help of compass mark equal angles with the help of compass.
Sir fifth point का लास्ट वर्ड क्या
P4, arc from P4,
पहली लाइन।
draw, draw गलत हो गया ना, रुको, Mark equal angles from with the help of, of compass for both the arcs, for both the arcs. यहाँ तक हो जाए तो बता देना, फिर थोड़ा सा चेंज करूँगा मैं।
सर हो गया।
हो गया।
Sir done.
ठीक है, ओके, लिख लो।
Sir done.
Okay, रमायनी हो जाए तो बता देना बेटा।
सर जस्टिफिकेशन में क्या करते हैं?
बेटा जस्टिफिकेशन में इसका जस्टिफिकेशन यही है, अपन मैंने आपको बताया ना कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स से, तो हम इसका जस्टिफिकेशन कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स की मदद से ही करेंगे। जस्टिफिकेशन में यही होता है कि हमने जो डायग्राम बनाया है हमको प्रूफ करना होता है कि हमने सही बनाया है क्या। ठीक है, यहाँ पे इसके जस्टिफिकेशन में एक तो अपन पैरेलल एंगल्स वाला फंडा यूज करेंगे, दूसरा अपन सिमिलर ट्रायंगल्स वाला फंडा यूज करेंगे। सिमिलर ट्रायंगल्स में सभी साइड्स का कॉरस्पॉन्डिंग ratio सेम होता है, ये वाला फंडा यूज करेंगे। अभी बताऊँगा मैं दो मिनट में। ओके, आ, इसके आगे लिखना है mark equal angles. Okay, equal angles mark करके, सेवेंथ वाला पॉइंट है I guess, draw C P four parallel to B P nine. Now point C is such that is such that it divides it divides AB in the ratio 4 ratio 5. Finish.
Sir इनकी लेंथ
किन की लेंथ?
सर ये ए बी लेंथ
सर एक बार डायग्राम सर एक बार डायग्राम दिखाना।
एक मिनट, हाँ देखो,
सर मेरा सी ए बी के नीचे बन रहा है।
सी ए बी के नीचे बन रहा है। अरे तो ऊपर तक ले जाओ सी बेटा, सी तो ए बी वाली लाइन के ऊपर आएगा, तुम्हारी लाइन ए बी तक ले जाओ, ठीक है। तुम्हारी जो लाइन है,
ए सी और जो बी सी लाइन है सर उनकी लेंथ लिखनी है।
नहीं लाइन की लेंथ नहीं लिखते तुम, अपन अब ये अपने जस्टिफिकेशन में बता देंगे कि अपन ने क्यों किया है ऐसा। ये हो गया ना सब।
आर्क है ना से लग रहा है ना और मेरा आपको ए
हाँ कोई बात नहीं बेटा, एंगल आपका बराबर है ना, मतलब ऑलमोस्ट बराबर सा दिख रहा है ना एंगल, इतना ही काफी होता है। <clears throat> अपना लेंथ हमेशा कुछ, कुछ ना कुछ चेंजेस आएँगे हमेशा, एग्जैक्टली सेम डायग्राम नहीं बनता ना हमारा तो, क्योंकि अपना स्टार्ट ही एकदम अलग-अलग हुआ था। ए बी तक अपन सब लोगों का काम सेम था, ए बी हम सबने सेवन सेंटीमीटर का बनाया था, मोस्टली ऐसे ही पैरेलल लाइन बनाते हैं अपन, मतलब स्ट्रेट लाइन बनाते हैं। उसके बाद ये एक्यूट एंगल्स के कार-, कार्यक्रम से अपना सब कुछ चेंज होता रहता है। हमने डिफरेंट डिफरेंट एक्यूट एंगल लिया है, हम सभी ने different different length of the arc लिया है, तो हम सभी का ये एंगल जो है अलग-अलग आने वाला है। ये बड़ा इशू नहीं है, बट सही होता है ये। ओके, अब इसका जस्टिफिकेशन देख लो। जस्टिफिकेशन में क्या है कि आप लोग दो ट्रायंगल्स ऑब्जर्व करो, आप सभी, अ, ट्रायंगल्स वाला चैप्टर पढ़ के आ चुके हो। उसमें आप लोगों ने एक चीज पढ़ी थी कि for two similar triangles the ratios of their sides are always equal. Similar triangles में साइड का ratio सेम रहता है, सभी कॉरस्पॉन्डिंग साइड का ratio. अब जरा ध्यान दो, in triangle A C P four and triangle A B P nine, दिख रहे हैं दोनों ट्रायंगल। एंगल ए तो कॉमन है दोनों ट्रायंगल्स के लिए, ठीक है, कॉमन है। ये अपन जस्टिफिकेशन कर रहे हैं, मतलब अपन जस्टिफाई कर रहे हैं कि हमने जो कंस्ट्रक्शन किया वो लॉजिकली सही है। एंगल ए तो दोनों ट्रायंगल्स के लिए कॉमन है। दूसरा angle A P four C और सॉरी सी और angle A P nine B दोनों के दोनों सेम है बाय कंस्ट्रक्शन, तो सिमिलैरिटी लग गया, A A similarity, triangle A C P four is similar to triangle A B P nine.
और अगर ट्राइंगल सिमिलर हैं that means इनके साइड्स का ratio सेम रहेगा। कौन सी साइड्स में इंटरेस्टेड है हम? A P four upon A P nine should be equal to A C upon A B. That means A P four मतलब ए से पी फोर तक है अपना फोर सेंटीमीटर, ठीक है, और ए से पी नाइन तक, ए से पी नाइन तक है अपना nine centimetre is equals to A C upon A B. कोई दिक्कत किसी को यहाँ पे?
No sir.
Okay, अब इसको थोड़ा सा रेसिप्रोकल कर रहा हूं मैं, इसको रेसिप्रोकल किया तो मेरे पास आएगा nine upon four is equals to A B upon A C, और L H S R H S में मैं माइनस वन कर रहा हूँ, तो nine upon four minus one is equals to A B upon A C minus one. Minus one करने से फायदा क्या होगा, न्यूमरेटर चेंज हो जाएगा अपना, डिजायरेबल न्यूमरेटर आ जाएगा A B minus A C upon A C. तो यह आया आपका five by four is equals to B C upon A C. तो A C ratio B C is equals to four ratio five. ये हमने अपना जो डायग्राम है वो जस्टिफाई किया। अब बेटा पूछते नहीं है आजकल बोर्ड एग्जाम में, मगर अगर पूछ लिया तो किसी ने तो तुम बता दो, ठीक है। ट्रायंगल सिमिलर करते हैं, ट्रायंगल सिमिलर करते ही हो जाता है, इतने स्टेप्स नहीं लिखने होते जस्टिफिकेशन में। अगर जस्टिफिकेशन के साथ ये क्वेश्चन आता ना तो इस क्वेश्चन के तीन हिस्से होते हैं। पहला हिस्सा होता पहले तो डायग्राम ड्रॉ करो, फिर एक क्वेश्चनर कहता है कि इसके स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिखो, और तीसरा इसका जस्टिफाई करो। तो सबसे पहले तो तुम डायग्राम ड्रॉ करते इसका जो तुमने किया, उसके बाद तुम इसके स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिखते, ठीक है। चार स्टेप से ज़्यादा स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन नहीं लिखते, अपन ने काफ़ी सारे लिखे हैं डिटेल में। आप लोग क्या कर लेते हो, इनको मर्ज कर लेते हो, अपनी लैंग्वेज में लिखो बिंदास, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती। स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन में एग्जामिनर जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो ये देखता है कि अपन ने इक्वल एंगल्स वाली बात कही है कि नहीं कही है, और इक्वल ये जो ब्लू वाली लाइन को इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करने वाली बात कही है कि नहीं कही, ये दो चीज़ें देखने वाला एग्जामिनर और कुछ नहीं। और गलती से अगर जस्टिफिकेशन भी पूछा है साथ में तो जस्टिफिकेशन में डायरेक्ट डायरेक्ट करेंगे। डायरेक्ट डायरेक्ट मतलब फटाफट से तो दोनों ट्रायंगल सिमिलर करोगे, इसमें तो तीन ये चार लाइन आएंगी जो आएंगी। इसके बाद यहाँ से ये जो वाइट में जो लिखा है ना, इस सब, इस सबको आप अपने हिसाब से थोड़ा बहुत कम कर लो, दो तीन स्टेप कम कर लो, इसमें से चल जाएगा, डायरेक्टली लिख सकते हो।
सर ये कितने मार्क्स का आता है?
बेटा केवल डायग्राम बनाना आया तो दो मार्क्स का आता है, और जस्टिफिकेशन और स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन के साथ आया तो ये चार मार्क्स का हो जाएगा। आमतौर पर वैसे दो मार्क्स का ही आएगा अगर ये आएगा तो। ठीक है।